नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। और आप अगर नए कमर्स हैं तो आप ध्यान रखें कि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे और साथ में बेल आइकन को पुश करना नहीं भूलें। आज हम बात करेंगे anemia की, या anemia को हिंदी में हम कहते हैं रक्त की कमी या रक्त की अल्पता। ठीक है, तो नॉर्मल क्या कंडीशन, जब किसी भी व्यक्ति के शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा या आरबीसी की मात्रा नॉर्मल से कम हो जाती है, उसको हम रक्त अल्पता या anemia के नाम से जानते हैं। तो इन डेफिनेशन, डेफिनेशन की बात करूं, it is a condition in which do not have enough haemoglobin in the blood. मतलब ब्लड के अंदर जो हीमोग्लोबिन की मात्रा है पर्याप्त नहीं है, और इसी को हम क्या कहते हैं, anemia कहते हैं। जनरली आप सबने देखा होगा कि anemia से बहुत सारे लोग सफ़र कर रहे होते हैं और उनको पता ही नहीं होता है जब तक कि काफ़ी कम नहीं हो जाता। जैसे फीमेल्स, स्पेशली लैक्टेटिंग फीमेल्स, मतलब वो महिलाएं जो स्तनपान करा रही हैं, प्रेग्नेंट वुमेन्स जो गर्भवती महिलाएं हैं उनमें anemia बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, और कुछ बच्चे उनके अंदर भी anemia बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये था anemia की डेफिनेशन। फिर बात करूं मैं इसके classification की। classification मतलब anemia को कैसे डिवाइड किया गया है, कैसे बांटा गया है। सो anemia को हमने बेसिकली दो तरीके के anemia को हमने क्लासीफाई किया है, और एक होता है फिजियोलॉजिकल anemia और दूसरा होता है पैथोलॉजिकल anemia. फिजियोलॉजिकल anemia मतलब ऐसा anemia जो बॉडी में कोई परिवर्तन हो रहा है, शारीरिक कोई परिवर्तन हो रहा है और उसकी वजह से anemia हमको देखने को मिलता है, उसको हम क्या कहते हैं, फिजियोलॉजिकल anemia. मतलब शरीर के अंदर कोई भी चेंजेस आ रहे हैं और उन चेंजेस की वजह से हमारे शरीर में क्या है, रक्त की कमी हो रही है, खून की कमी हो रही है, तो उसको हम क्या कहते हैं, फिजियोलॉजिकल anemia कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल इन प्रेगनेंसी, जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसकी बॉडी में क्या होता है कि डबल रिक्वायरमेंट हो जाती है, मतलब रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि एक उसको खुद के लिए भी ब्लड की ज़रूरत है और साथ में जो बेबी है, जो फीटस है, उसको भी जो है ब्लड की ज़रूरत होती है। तो इस वजह से उसकी बॉडी में क्या होता है कि चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। सो फॉर प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी में ब्लड वॉल्यूम, ब्लड वॉल्यूम क्या होता है, नॉर्मली 30 से 40 परसेंट तक बढ़ जाता है। मतलब टोटल जो वॉल्यूम है 5 से 6 लीटर जो ब्लड का वॉल्यूम होता है वो लगभग 30 टू 40 परसेंट क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है प्रेगनेंसी के दौरान। दूसरा प्लाज्मा, जो उस ब्लड के अंदर प्लाज्मा का लेवल है वो भी 30 टू 40 परसेंट इंक्रीज हो जाता है, मतलब प्लाज्मा की भी मात्रा क्या हो जाती है, नॉर्मल से बढ़ जाती है। देन हीमोग्लोबिन, ये 15 से 20 परसेंट इंक्रीज होता है और आरबीसी ये 20 से 30 परसेंट इंक्रीज होते हैं। तो समस्या ये है कि यहाँ पे जो हीमोग्लोबिन है ये ब्लड की अपेक्षा या प्लाज्मा की अपेक्षा उस हिसाब से इंक्रीज नहीं होता है और इस वजह से जो है फिजियोलॉजिकल एनीमिया डेवलप हो जाता है। मतलब जो हीमोग्लोबिन का लेवल है वो जैसे ब्लड का लेवल बढ़ा था, जैसे प्लाज्मा का लेवल बढ़ा था, वैसे ही हीमोग्लोबिन का लेवल भी बढ़ना चाहिए था, लेकिन उस अनुपात में हीमोग्लोबिन नहीं बढ़ता और इस वजह से फिजियोलॉजिकल एनीमिया देखने को मिल जाता है। क्लियर? अब बात करता हूं मैं पैथोलॉजिकल एनीमिया की। तो पैथोलॉजिकल एनीमिया होने के कारण क्या है, तो कुछ क्लिनिकल कंडीशंस हो सकती हैं जिससे पैथोलॉजिकल एनीमिया डेवलप हो सकती है, कुछ डिसीज कंडीशन हो सकती हैं, कुछ बीमारियां ऐसी हो सकती हैं जिसकी वजह से एनीमिया डेवलप हो सकता है। फिर कुछ पैथोजेंस, कुछ पैथोजेंस मतलब जो बीमारी फैलाने वाले कारण हैं वो भी क्या कर सकते हैं, एनीमिया, पैथोलॉजिकल एनीमिया काज कर सकते हैं। फिर आता है कुछ मेडिकल कंडीशंस हैं जिनकी वजह से भी क्या है, पैथोलॉजिकल एनीमिया देखने को मिलता है। तो पैथोलॉजिकल एनीमिया को हमने क्या किया, चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। पहला न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी एनीमिया, या जिसको हम आईडीए के नाम से जानते हैं, एनडीए, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी एनीमिया। दूसरा हेमरेजिक एनीमिया, तीसरा हीमोलाइटिक एनीमिया और चौथा अदर्स एनीमिया। तो ये चार क्लासिफिकेशन हमने दिया। पहला है न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी एनीमिया, एनडीए। तो न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी मतलब कि ऐसे शरीर में जब हमारे पोषण की कमी हो जाती है और उस वजह से जब किसी व्यक्ति को एनीमिया होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी एनीमिया कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसमें जो पहला है इसका सब टाइप वो होता है आईडीए। आईडीए मतलब आयरन डिफिशियंसी एनीमिया, मतलब सीधा सा नाम में ही लिखा हुआ है आईडीए मतलब आयरन डिफिशियंसी एनीमिया, मतलब किसी के शरीर में आयरन की कमी की वजह से जब एनीमिया कॉज होता है, कारण होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, आयरन डिफिशियंसी एनीमिया कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब सेम सेकेंड ट्राइमेस्टर होता है, सेकेंड ट्राइमेस्टर मतलब प्रेगनेंसी का जो चौथा से पांच, छठवां महीना, चौथा, पांचवा और छठवां महीना होता है, ये सेकेंड ट्राइमेस्टर। प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर क्या होता है? पहला, दूसरा, तीसरा महीना, तीन महीने का एक ग्रुप, उसको हम क्या कहते हैं? ट्राइमेस्टर कहते हैं। तो जो सेकेंड ट्राइमेस्टर है, मतलब चौथा, पांचवा और छठवां, उस दौरान क्या होता है कि प्रेग्नेंट वुमेन को बहुत ज्यादा मात्रा में क्या है, आयरन की जरूरत होती है, आयरन सप्लीमेंट की जरूरत होती है, क्योंकि उसकी खुद की बॉडी के लिए भी रिक्वायर्ड है और साथ में जो फीटस है, जो बेबी है उसके गर्भ में, उसकी बॉडी के लिए भी आयरन की जरूरत होती है। तो अगर उस कंडीशन में उसको पर्याप्त आयरन सप्लीमेंट नहीं दिया गया, आयरन पर्याप्त उपलब्ध नहीं कराया गया, इसकी वजह से क्या हो जाता है, उसको आयरन डिफिशियंसी एनीमिया हो जाता है, मतलब उसकी बॉडी में आयरन की कमी हो जाती है, मतलब ब्लड में आयरन की कमी हो जाती है। Second one is a pernicious anaemia. Pernicious anaemia, इसको हम विटामिन बी नाइन की कमी की वजह से होता है। ये क्यों होता है? पर्नीसियस एनीमिया मतलब विटामिन बी नाइन, तो विटामिन बी नाइन की कमी की वजह से जो एनीमिया होता है उसको हम क्या कहते हैं? पर्नीसियस एनीमिया कहते हैं, due to the decrease level of the folic acid. ठीक है, फॉलिक एसिड की, की जो है कमी हो जाती है बॉडी के अंदर, और इससे क्या होगा कि उस जो बेबी है, जो होने वाला बेबी है, उसका फिजिकल और मेंटल ग्रोथ क्या होगी, रिटार्डेड हो जाएगी। मतलब कि वो फिजिकली, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी क्या है, अस्वस्थ देखने को मिलता है। उसका दिमागी हालत, मानसिक हालत ठीक नहीं होती है और वो फॉलिक एसिड की वजह से होती है। एक और समस्या होती है कि जो बेबी के ऑर्गन्स हैं वो पूरी तरह डेवलप नहीं होते, जैसे क्लेफ्ट पैलेट। आपने देखा हो कभी तालू जो है बेबी की डिलीवरी के बाद देखा कि वो कटा हुआ मिल जाता है, तो वो क्लेफ्ट पैलेट, वो भी फॉलिक एसिड की कमी की वजह से होता है। तो सेकेंड वन हमको क्या मिला, पर्नीसियस एनीमिया। पर्नीसियस मतलब विटामिन बी नाइन की कमी से या फॉलिक एसिड की कमी से जो वो एनीमिया होता है उसको हम पर्नीसियस एनीमिया कहते हैं। Number third, megalo megaloblastic anaemia. Megaloblastic anaemia anaemia ये विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, डिफिशियंसी से क्या होता है, मेगोल मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया होता है। और इसको हम कॉमनली जो नाम से जानते हैं, साइनोकोबालामिन के नाम से जानते हैं। तो ये हो गए हमारे न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी एनीमिया, मतलब शरीर में पोषण की कमी की वजह से होने वाले एनीमिया। तो पहला कारण हमने इसमें देखा कि आयरन डिफिशियंसी एनीमिया, दूसरा हमने देखा पर्नीसियस एनीमिया मतलब विटामिन बी नाइन की कमी की वजह से, और तीसरा हमने देखा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, जिसको हमने मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया के नाम से नाम दिया। सेकेंड वन होता है हेमरेजिक, हेमरेजिक एनीमिया। हेमरेजिक मतलब कि हेमरेज हो रहा है, मतलब ब्लीडिंग हो रही है, और ब्लीडिंग होने की वजह से शरीर से लगातार लगातार ब्लीडिंग हो रही है, और उसकी वजह से भी क्या होता है, कि anemia कॉज हो सकता है। Anemia का एक कारण क्या होता है, हेमरेज या ब्लीडिंग हो सकता है। तो इसको हमने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। पहला है एक्यूट हेमरेजिक anemia और दूसरा होता है chronic haemorrhagic anaemia. So acute की बात करें, एक्यूट में आता है APH, antepartum haemorrhage. Antepartum haemorrhage मतलब किसी भी महिला को प्रेगनेंसी के दौरान ब्लीडिंग, और वो भी कब, 24 वीक से लेकर 37 वीक के बीच में। जब किसी महिला को 24वें हफ्ते, मतलब उसकी प्रेगनेंसी का जो 24वां हफ्ता है और वहां से लेकर 37वें हफ्ते के बीच में जब उसको ब्लीडिंग होती है, सो उसको हम क्या कहते हैं, एपीएच में काउंट करते हैं। और इसकी वजह से जो है उसकी बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, एक्यूट हेमरेजिक जो है anemia के नाम से जानते हैं। फिर दूसरा नाम आता है क्रोनिक हेमरेजिक anemia. और क्रोनिक मतलब लंबे समय से, मतलब कोई ऐसी समस्या है बॉडी के अंदर जिसकी वजह से लंबे समय से धीरे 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 बॉडी से ब्लड निकल रहा है और उसकी वजह से हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, क्रोनिक, मतलब लंबे समय से। तो फॉर एग्जाम्पल की बात करें पाइल्स, तो यहाँ पे अगर किसी व्यक्ति को पाइल्स की समस्या है या बवासीर की समस्या है तो उसको जब भी वो स्टूल पास करने जाता है तो कुछ थोड़ी सी थोड़ी सी ब्लीडिंग होती रहती है और इस तरीके से उसकी बॉडी में हीमोग्लोबिन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। सेकेंड वन बात करें हुकवार्म, तो हुकवार्म जनरली कॉमनली हमने देखा कि जो बच्चे होते हैं उनके अंदर हुकवार्म बहुत सारे होते हैं, और हुकवार्म होने से क्या होता है कि जब भी बच्चा कुछ डाइट लेता है वो उसके बॉडी से उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं या ब्लड की कमी कॉज कर देते हैं, तो हुकवार्म की वजह से होता है। Number third is ulcers. Ulcers मतलब पेप्टिक अल्सर्स। पेप्टिक अल्सर मतलब कि पेट में होने वाले अल्सर्स, और जब अल्सर होंगे तो उसके साथ ब्लीडिंग होगी और ब्लीडिंग होगी तो बहुत सारा ब्लड बाहर निकल जाएगा। ये कुछ कंडीशंस थी हमारे क्रोनिक हेमरेजिक anemia की। फिर बात करता हूं मैं हीमोलाइटिक। हीमोलाइटिक मतलब जिसमें ब्लड सेल्स का क्या होता है, डिस्ट्रक्शन होता है, छोटे छोटे भागों में टूट जाता है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, हीमोलाइटिक anemia के नाम से जानते हैं। तो हीमोलाइटिक anemia को भी हमने दो भागों में डिवाइड कर दिया, एक्वायर्ड और हेरिडिटरी। एक्वायर्ड मतलब कि ये कुछ ऐसे चेंजेज हैं जिनकी वजह से जो है ब्लड सेल्स का क्या हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, ब्लड सेल्स टूट रही हैं। तो इसमें सबसे पहला क्या होता है, इम्यूनो हीमोलाइटिक कार्सिनोमा। इसमें क्या होता है कि आरबीसी का जो प्रोडक्शन है वो स्टॉप हो जाता है, आरबीसी का प्रोडक्शन क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। For example chronic lymphatic disease, मतलब लिम्फ नोड में होने वाली कोई पुरानी बीमारी है, तो इस वजह से क्या होता है कि आरबीसी का प्रोडक्शन कम हो जाता है, ठीक है। जैसे हमने स्प्लीन, स्प्लीन में आरबीसी का स्टोरेज भी होता है, प्रोडक्शन भी होता है। सो अगर लिम्फेटिक ऑर्गन है, स्प्लीन, तो वहाँ पे आरबीसी का प्रोडक्शन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। Number second, due to the infection, अगर बॉडी में कुछ इन्फेक्शन है लाइक मलेरिया, और मलेरिया भी कौन सा, पैल्सीफेरम मलेरिया, पीएफ, तो अगर पैल्सीफेरम मलेरिया है तो भी क्या होता है, आरबीसी का ब्रेकडाउन होता है, और आरबीसी का ब्रेकडाउन होगा तो जाहिर सी बात है उसकी बॉडी में आरबीसी की कमी हो जाएगी और जिसकी वजह से anemia देखने को मिलेगा। थर्ड कंडीशन स्प्लेनोमेगेली। स्प्लेनोमेगेली मतलब मैंने अभी बताया कि स्प्लीन क्या है, लिम्फेटिक ऑर्गन है, और ये, इसका साइज जो है नॉर्मल से बढ़ जाता है। तो अगर ये नॉर्मल से बढ़ेगा तो ठीक से वर्क नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा तो उसकी वजह से हीमोलाइटिक एनीमिया कॉज होगा। तो ये था एक्वायर्ड की बात। फिर बात करता हूं हेरिडिटरी। हेरिडिटरी या जेनेटिक मतलब जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसमिट हो जाता है वो एनीमिया। तो इसमें सबसे बात आती है थैलेसीमिया। थैलेसीमिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, मतलब एक पीढ़ी को है उससे अगली पीढ़ी को ट्रांसमिट हो जाता है। कुछ डीएनए में चेंजेज आ गए, तो अगर किसी के डीएनए के अंदर चेंजेज आ जाते हैं तो उसमें भी क्या है देखने को मिलता है कि बहुत सारे जो है चेंजेज होते हैं और उसकी वजह से ब्लड का फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं हो सकता। दूसरा sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia मतलब कि जो सेल हैं, आरबीसीज हैं, वो कैसे हो जा रहे हैं, हंसिए के आकार, सिकल के आकार के हो जा रहे हैं, हंसिए के आकार के हो जा रहे हैं, और उसकी वजह से भी जो है तो हीमोलाइटिक एनीमिया कॉज होता है। थर्ड वन स्पीरोसाइटोसिस। स्पीरोसाइटोसिस क्या होता है कि जो आरबीसी का आकार है वो कैसा होता है, ग्लोब के आकार का हो जाता है, गोलाकार हो जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में भी क्या है, हीमोलाइटिकल एनीमिया कॉज होता है। फिर बात करूं मैं अदर एनीमिया, कुछ और एनीमिया जिसमें आता है एप्लास्टिक एनीमिया। एप्लास्टिक मतलब कि ऐसी कंडीशन जैसे बोन मैरो किसी का डैमेज हो गया, for example bone marrow damage हो गया, या due to the radiation, radiation मतलब जैसे कैंसर का ट्रीटमेंट चलता है, लगातार रेडिएशन उसकी बॉडी में डाला जाता है, सिकाई की जाती है, उसकी वजह से भी क्या है कि एनीमिया कॉज हो जाता है, आरबीसी का प्रोडक्शन कम हो जाता है, उनकी संख्या नॉर्मल से कम हो जाती है। तो इस तरीके से क्या है अदर्स एनीमिया में हम जो है एप्लास्टिक एनीमिया के नाम से जानते हैं। तो ये बेसिकली मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि anemia kya hota hai और एनीमिया के क्या-क्या कारण हैं, ठीक है। इस तरी-, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन, आ, जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा एनीमिया के क्या-क्या कारण हैं और कारण के साथ-साथ में हम उसका, अ, डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं और तीसरा उसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, किन कंडीशन में हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। तो ये था एनीमिया। एक स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। सो, आप सबका धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जल्द ही। Thank you.